तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज के इस वीडियो सीरीज में हम लोग बात करने वाले हैं solution of special type of non linear partial differential equation of first order. जी हाँ दोस्तों, इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने partial differential equation के according different type of concept को डिस्कस किया है। तो Mathematics 2 के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे चेकआउट करके सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। सबसे पहला इसमें कंसेप्ट आता है equation containing P and Q, यानी वैसा इक्वेशन जो केवल पी और क्यू को कंटेन करता है। तो उसके लिए हम किस तरह से सॉल्व उसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तो उसके लिए एक थ्योरी पार्ट आपका दिख रहा होगा। कह रहा है कि let us consider a partial differential equation of the type f of p comma q is equal to zero. यानी मान लीजिए कि कोई भी आपका partial differential equation दिया हुआ है f of p comma q is equal to zero के टर्म में, तो the auxiliary system of the equation of the Charpit's method take the from dx divided by fp is equal to dy divided by fq is equal to du divided by pfp plus qfq is equal to dp by 0 and is equal to dq by 0। इस तरह से क्या करेंगे हम, चारपिट मेथड हमने डिस्कस किया था प्रीवियस लेक्चर में, तो आप उन वीडियोस को देख लीजिएगा, उसके बाद ही आपका ये कंसेप्ट क्लियर होगा। तो इस तरह से हम इस इक्वेशन को क्या करेंगे, लिखेंगे, जो भी इक्वेशन हमारा दिया रहेगा। उसके बाद कह रहा है कि it is the clear that p is equal to c is a solution of the these equation, put the value of p in have f of c comma q is equal to 0 so that q is equal to g of c where c is a constant। यानी जो आपका c क्या होगा, कांस्टेंट होगा। Then we observe du is equal to c dx plus g of c dy, then we get the solution u is equal to c of x plus g of c into y plus c1। मुझे पता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन देखिए ये थ्योरेटिकल पार्ट है, आप एक बार लिख लेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आएंगी। डायरेक्टली एग्जाम्पल के थ्रू आपको सारी चीज़ें, सारा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल आपके सामने कह रहा है कि solve p square plus q square is equal to one. तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, जो ऑक्सिलरी इक्वेशन होगा चारपिट मेथड के अकॉर्डिंग, तो हम क्या करेंगे, उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो इसको हमने डिफ्रेंशिएट किया पी स्क्वायर को तो टू पी हुआ, क्यू स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट किया हम लोगों ने तो यहाँ पे टू क्यू होगा, यहाँ पे आप थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे टू क्यू होगा और यहाँ पे d u divided by minus two p square minus two q square is equal to d p by zero is equal to d q by zero. Equation जो आपका चारपिट मेथड है उसके अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला सेट हुआ है। इसके बाद हम क्या करते हैं, करेंगे टू को कॉमन लेके कैंसिल आउट करेंगे तो d x by p is equal to d y by q is equal to d u divided by p square plus q square is equal to d p by zero is equal to d q by zero. और यहाँ से आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपका जो पी होगा, हम मान लेंगे p is equal to c and q is equal to under root one minus c square. Then d u क्या होगा, is equal to d u d y divided by under root one minus c square and integrate करेंगे हम इस इक्वेशन को, तो डी यू के जगह पे क्या होगा, यू होगा, और इसको इंटीग्रेट करेंगे हम क्या होगा, one upon under root one minus c square y plus c two. और यहाँ से जो आपका आ, क्या होगा, c u is equal to x plus c into c one and u into under root one minus c square is equal to y plus c two under root one minus c square. यहाँ से आप इस इक्वेशन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, तो यहाँ से यू के टर्म में आपका आंसर आ जाएगा।
तो एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। अगला कंसेप्ट हमारा है वो है आपका Clairaut's Equation, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें भी वही कंसेप्ट है आपका इक्वेशन का, उसी टर्म में आपका इक्वेशन लिखा रहेगा। आप इसको देख सकते हैं, थियोरेटिकल पार्ट है, आप इनको पढ़ के ईजिली समझ सकते हैं। तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा डिस्क्रिप्शन में नहीं बताऊंगा क्योंकि कंसेप्ट है आपका क्लियर हो जाएगा। एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो डायरेक्टली हम लोग इस एग्जाम्पल के द्वारा समझेंगे इसे कंसेप्ट के द्वारा। तो जो ऑक्सिलरी इक्वेशन होगा वो इस टर्म में आपका मिलेगा। तो यहाँ से आपका जो आंसर होगा वहाँ से आपका ये आंसर आ जाएगा, जो कि आपका क्वेश्चन का आंसर होगा। क्लियर। अगला हमारा कंसेप्ट है वो है इक्वेशन ऑफ द टाइप, यानी जो इक्वेशन आपका f of x comma p is equal to g of y comma q के टर्म में रहे, तो उस कंडीशन में हम किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस प्रकार से कोई इक्वेशन आपका दिया रहेगा तो इसको हम इस मेथड से सॉल्व करेंगे जो आपका ये दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ से आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो यहाँ पे इक्वल टू के बाद हम क्या करेंगे, q square four minus y square is equal to a square. तो यहाँ से पी क्या होगा, a upon under root one minus x square, q is equal to a upon under root four minus y square. और यहाँ से निगेटिव साइन आ रहा है तो यहाँ से हम इसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे। तो इंटीग्रेट करने के बाद जो आपका फाइनली आंसर आएगा इतना आएगा। चूंकि आपको पता होगा कि integration of one upon under root one minus x square क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग ये सेट हुआ। ओके, तो आई होप यहाँ तक पूरा प्रोसीजर आपको समझ आएगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।